Mumbai अपनी ऊंची इमारतों, भीड़ और यातायात के लिए जाना जाता है, जो एक बड़ा मुद्दा बनता जा रहा है क्योंकि थोड़ी दूरी के लिए भी लंबा समय लगता है। लेकिन अब ये बदल रहा है क्योंकि नया कोस्टल रोड यात्रा के समय को कम कर देगा और यात्रा सुविधाजनक हो जाएगी। पहले इसका उद्घाटन 19 फरवरी 2024 को PM Modi द्वारा करने की योजना थी, लेकिन इसे 9 मार्च 2024 और फिर 11 मार्च 2024 तक के लिए स्थगित कर दिया गया। इसका उद्घाटन महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, डेप्यूटी मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार ने किया। उद्घाटन के अवसर पर अन्य गणमान्य व्यक्ति भी उपस्थित थे। जिस तटीय सड़क का उद्घाटन किया गया, उसका नाम मराठा राजा छत्रपति शिवाजी महाराज के पुत्र छत्रपति संभाजी महाराज के नाम पर रखा गया है। इस सड़क का उद्घाटन 11 मार्च को संभाजी महाराज की पुण्यतिथि के अवसर पर किया गया। उद्घाटन सफल रहा। मरीन ड्राइव से Worli तक तटीय सड़क का निर्माण कार्य चल रहा है और इसलिए इसे अभी तक नहीं खोला गया। हालांकि Worli से दक्षिण Mumbai में मरीन ड्राइव की सड़क अब जनता के लिए खुली है। उत्तर की ओर जाने वाली सड़क अभी भी बनाई जा रही है। तटीय सड़क सुबह आठ बजे से रात आठ बजे तक खुली रहेगी और केवल सोमवार से शुक्रवार तक। उत्तर की ओर जाने वाली सड़क के चल रहे काम के कारण सप्ताह अंत में सड़क बंद रहेगी। तटीय सड़क पर केवल इन तीन प्रकार के वाहनों की अनुमति होगी: गाड़ियां, विंटेज गाड़ियां और BEST की इलेक्ट्रिक बसें। दो पहिया वाहनों और ट्रक, टेम्पो और ईंधन बसों जैसी भारी वाहनों सहित अन्य सभी वाहनों का प्रवेश वर्जित है। तटीय सड़क का उपयोग करने वाले लोगों की सुरक्षा के लिए सभी सुविधाएं बरती गई हैं। तटीय सड़क का पहला चरण साढ़े दस किलोमीटर लंबा है और यह Worli और मरीन ड्राइव के बीच है। इससे Worli और मरीन ड्राइव के बीच यात्रा का समय 40-45 मिनट से घटकर 10 मिनट हो जाएगा।
ये सड़क आगे Worli से बांद्रा Worli सी लिंक से जुड़ेगी। इसके मई 2024 तक चालू होने की संभावना है। Worli से शुरू होने वाली तटीय सड़क Marine Drive से प्रियदर्शनी पार्क मलाबार हिल तक भी जुड़ेगी। ये भी मई 2024 तक बनकर तैयार हो जाएगा। यात्रा बहुत तेज और सुविधाजनक होगी। तटीय सड़क का दूसरा चरण आठ लेन का विशाल विस्तार है। बांद्रा से तटीय सड़क को दहिसर तक बढ़ाया जाएगा। ये कुल तिरपन किलोमीटर लंबी परियोजना है। इस परियोजना की लागत लगभग 12,450 करोड़ रुपए है। वो काफ़ी महंगा है। खंभों के बीच 120 मीटर का गैप बनाने के लिए सड़क की व्यवस्था में बदलाव किया गया था, ताकि मछुआरों की नौकाओं को सुगम्य मार्ग सुनिश्चित हो सके। मई महीने में कोस्टल रोड और भी खूबसूरत दिखेगा।